शिव बाबा याद है ना?
ओम शांति। सुनते हैं आज फोर्थ फरवरी 75 के अव्यक्त बाप दादा के मधुर महावाक्य। आज की Avyakt Vani का टाइटल है, ज्ञान को स्वयं में समाने से ही अनमोल मोती और अमोघ शक्ति की प्राप्ति। आज की मुरली में बाबा ने समाने का प्रत्यक्ष स्वरूप क्या है, साथ साथ प्यारे बाप दादा ने स्पष्ट किया हर सेकंड प्लस माइनस का हिसाब कैसे रखना है। थर्डली बाबा ने पुराना खाता दिल को कब खाता है, तो आओ सुनते हैं 4 फरवरी 75 की Avyakt murli। हम्म। अभी संगम युगी श्रेष्ठ आत्माएँ इस समय चातक के समान हैं। जैसे सीप के लिए कहते हैं कि हर बूंद को स्वयं में समाने से मोती बना देती है, ऐसे ही आप सभी भी जो ज्ञान के बोल व महावाक्य सुनते हो और धारण करते हो, वह एक एक बोल क्या बन जाता है। आप भी उसे मोती बना देते हो ना। और यहाँ एक एक बोल हाँ पद्मापति बनाने वाला बन जाता है। एक एक बोल अमूल्य तब बनता है जब आप बच्चे उसे धारण कर लेते हो। जैसे चातक बूंद को धारण कर लेते हैं, वैसे ही आप भी इस ज्ञान को सुनकर समा लेते हो। समाने का प्रत्यक्ष रूप क्या दिखाई देता है? बड़े ध्यान से सुनना इस प्रश्न का उत्तर। हर ऐसे हर संकल्प, हर बोल, हर कर्म पद्मों के जमा करने का आधार बन जाता है। अर्थात हर सेकंड के बोल में वह आत्मा पद्मपति स्वरूप में दिखाई देती है। स्थूल धन का नशा और खुशी चेहरे पर चमकती हुई दिखाई देती है, लेकिन होती वह अल्पकाल की है। परंतु ज्ञान चातक के चेहरे पर खुशी की झलक, हाँ, स्थूल और इसमें फर्क बता रहे हैं बाबा। ज्ञान चातक के चेहरे पर खुशी की झलक सदा स्पष्ट दिखाई देती है। हम्म।
अपने दर्पण में तीसरे नेत्र द्वारा अपनी इस ऐसी झलक को हर समय देखते हो। हम्म, हर सेकंड के जमा का हिसाब चेक करते हो, प्लस कितना होता है और माइनस कितना होता है, ऐसा अपना आईना स्पष्ट हिसाब रखने के अभ्यासी बने हो। हाँ, बाबा आज मैथमेटिक्स सिखा रहे हैं, या यूँ कहूँ पोता मेल कैसे रखना है वो सिखा रहे हैं। रोजाना रात को चेक करो प्लस और माइनस, प्लस हुआ लेकिन क्या माइनस भी हुआ क्या, वो भी चेक करो। विशेष समय निकाल कर हिसाब किताब देखते हो। जी बाबा, रात के टाइम जरूर देखते हैं। अभी अभी कमाई और अभी अभी गवाई, यह उतार चढ़ाव अगर ज्यादा होगा तो सोचने देखने करने का विशेष समय निकालना होगा। अगर एक रस कमाई है, जमा ही होता जाता है, बार बार नुकसान की कोई बात नहीं है, अर्थात खाता क्लियर है, तो जिस समय भी चाहें एक सेकंड में हिसाब निकाल सकते हैं। बिल्कुल ठीक बाबा। पहले पहले हम चार्ट जब लिखना शुरू किया था 25-30 साल पहले, तो कभी अप डाउन अप डाउन, कभी बहुत टॉप अच्छा होता था, कभी ढीला, कभी कैसा कभी कैसा। तो बहुत इच्छा होती थी कि ये अप डाउन ख़त्म हो जाए, अप ही अप सदा ही अच्छा रहे, मैक्सिमम लिमिट एक ऐसी रहे उससे नीचे तो कभी ना आए। मैं समझता हूँ पिछले लगभग 8-10 साल से अब वैसी स्टेज चल रही है। अब ऐसा दिन वर्ष में एक भी नहीं होता जिस दिन बहुत डाउन हो जाए, ना योग लगे, ना कुछ आ, दिल करे, ना बिल्कुल अवस्था आए वो, ना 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 सेवा का मन करे, ना। अब अप ही अप रहता है। अच्छा फर्स्ट क्लास आए के पहले तो आ ही नहीं सकती माया, आए तो सेकंड में उड़ाओ। तो बाबा ने कहा जिसकी एक रस अवस्था होगी, वही बाबा कह रहे हैं, हाँ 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 हाँ, एक रस कमाई है तो एक सेकंड में, एक सेकंड में बाबा ने कहा वो अपना खाता क्लियर वो देख पाएगा। हाँ, एक सेकंड में हिसाब निकाल। सचमुच रात को बैठते हैं, पहले ही क्लियर है बिल्कुल, हम क्या अमृत वेला, क्या मुरली, क्या क्या क्या, पूरा चार्ट क्लियर रहता है दिन। मुश्किल से 5 मिनट लगता है सारा चार्ट चेक करने। हम्म, तो बाबा कहते कि एक सेकंड में हिसाब निकाल सकते हो, क्या रिजल्ट देखते हो। अभी तो अनेक आत्माओं के अनेक जन्मों के बने हुए खाते, जिसके आप जिसको पाप कर्मों का खाता कहा जाता है, उसको भस्म कराने वाले हैं, वे स्वयं अपना ऐसा खाता बना नहीं सकते। हम्म, यह तो पुराने खाते हैं, आप तो पुराने खाते समाप्त कर नया जन्म नए खाते बनाने वाले हो। पुराने खाते सब खत्म हो रहे हैं, ऐसा अनुभव होता है।
यदि पुराने खाते को पूर्ण रीति से चुकता करने की युक्ति नहीं आती तो यह थोड़ा सा रहा हुआ खाता बार बार दिल को खाता रहेगा, खाता रहेगा। अगर कुछ भी बचा हुआ है, कोई भी अपने संस्कारों का या कुछ और, बाबा ने कहा थोड़ा सा भी पुराने कड़े संस्कार, वो खाता रहेगा दिल को। यहाँ भी यदि माया का कोई कर्ज होता है तो कर्जदार बार बार तंग करते हैं, ऐसे कर्ज का मर्ज कहा जाता है। यहाँ भी माया का कोई कर्ज पुराने खाते में रहा हुआ है तभी माया बार बार परेशान करती है। वह किसी ना किसी मानसिक कर्ज के रूप में है, वह कर्ज चुकता करना पड़ता है। तो अपने खाते को चेक करो। क्या चेक करना है कि कोई रहा हुआ कर्ज संकल्प व संस्कार के रूप में या स्वभाव के रूप में रहा हुआ तो नहीं है, ये चेक करो। रहा होगा तो कर्जदार फिर फिर परेशान करेगा। <laughs> जैसे शारीरिक रोग व कर्ज बुद्धि को एकाग्रचित नहीं करने देता, आ, उस कर्ज को भस्म करो, पावरफुल भट्टी करके उन पुराने संस्कारों को भस्म कर दो। हम्म, तो बाबा ने कहा बुद्धि को शारीरिक रोग व कर्ज नहीं एकाग्रचित होने देता, ना चाहते हुए भी अपनी तरफ बार बार खींच लेता है। ऐसे ही यह मानसिक कर्ज का मर्ज बुद्धि योग को एकाग्र करने ही नहीं देता। फिर कहेंगे मेरा योग नहीं लगता भाई जी, क्या करूं, बैठती तो हूं पर बुद्धि पता नहीं कहाँ कहाँ चली जाती है। कर्ज, कर्ज का मर्ज है जो खींच रहा है। हाँ, फिर कहते हैं बुद्धि नहीं टिकती, पता नहीं कहाँ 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 कहाँ, सब पता है, कर्जे देने हैं ना, जाएगी वो। तो बाबा ने कहा अपनी तरफ, हाँ, एकाग्रचित्त नहीं करने देता, ना चाहते हुए भी अपनी तरफ बार बार खींच लेता है। ऐसे ही यह मानसिक कर्ज का मर्ज बुद्धि योग को एकाग्र नहीं करने देता, बल्कि विघ्न रूप बन जाता है। अभी तो समय की समाप्ति की समीपता है, तो अपने भी सब हिसाब चेक करो और समाप्त करो उन्हें जल्दी, अब नहीं तो कभी नहीं। हाँ? हिसाब किताब आता है ना, मास्टर नॉलेजफुल होना। पुराने खाते का कर्ज या तो व्यर्थ संकल्प विकल्प के रूप में होगा। अब सुनिए कौन कौन से कर्ज और कैसे आएंगे। व्यर्थ संकल्प विकल्प के रूप में होगा या कोई संस्कार व स्वभाव के रूप में होगा। इन बातों से चेक करो कि संकल्प एक है, याद भी एक को करते हैं अथवा करना भी एक को ही चाहते हैं, होता दूसरा है। क्यों होता है? अपनी तरफ क्या खींचता है और क्यों खींचता है? बोझ है कोई जो अपनी तरफ खींचता है? हाँ, हल्की चीज कभी भी नीचे नहीं आएगी, वह चढ़ती कला में ही होगी। किसी भी प्रकार का बोझ कितना भी ऊपर करना चाहे तो ऊपर नहीं जाएगा, हाँ, बल्कि नीचे ही आएगा। ऐसे ही सारे दिन की मनसा वाचा कर्मणा में संपर्क और सेवा में इन बातों को चेक करो, चेक करो। फिर भी लास्ट चांस बाबा दे रहा है, चेंज करो। अगर कोई रहा हुआ है संस्कार या कोई और चीज, उसे पट भस्म कर दो। ऐसी तेज योग की अगन लगन, लगन की अगन प्रज्वलित कर दो जो भस्म हो जाए उसमें। फिर बाबा ने कहा सेवा में भी प्लान और प्रैक्टिकल में, संकल्प और कर्म में अंतर क्यों? अंतर क्यों? उस अंतर का कारण सोचोगे तो स्पष्ट दिखाई देगा कि कोई ना कोई कमी होने के कारण प्लान और प्रैक्टिकल में अंतर होता है। सर्व शक्तियों में से किसी विशेष शक्ति की कमी है। जैसे योद्धा मैदान में, जैसे योद्धा मैदान में सर्वशस्त्रधारी नहीं बन जाते तो समय पर किसी साधारण शस्त्र की भी आवश्यकता पड़ जाती है, तो उन्हें साधारण शस्त्र की भी कमी भी बहुत नुकसान कर देती है। यहाँ भी सर्व शक्तियों का समूह चाहिए, अर्थात सर्वशस्त्रधारी चाहिए। अपनी बुद्धि से भले ही जज करते हो कि यह तो साधारण बात है, यह कभी भी समय पर बड़ा धोखा देती है। इसलिए टाइटल ये मास्टर सर्वशक्तिवान। बाप सर्वशक्तिवान और बच्चे मास्टर सर्वशक्तिवान नहीं। विजयी का अर्थ ही है सर्वशस्त्रधारी। चेकिंग के साथ चेंज क्यों नहीं कर पाते हो? चेंज तब होंगे जब सर्वशक्तियों स्वयं में समाई होंगी, अर्थात नॉलेजफुल के साथ साथ पावरफुल दोनों का बैलेंस चाहिए। अगर नॉलेजफुल 75% और पावरफुल में 3-4 मार्क्स भी कम है तो भी बैलेंस बराबर बराबर चाहिए। नॉलेजफुल का रिजल्ट है प्लानिंग और पावरफुल की रिजल्ट है प्रैक्टिकल। नॉलेजफुल का रिजल्ट है संकल्प और पावरफुल का रिजल्ट है स्वरूप में आना। दोनों की समीपता और समानता ही दोनों का समान रूप बनना, अर्थात संपूर्ण बनना।
योग में और सेवा में जितना समय स्वयं को बिजी रखोगे तो ऑटोमेटिकली कर्जदार को आने की हिम्मत व फुर्सत नहीं मिलेगी। अच्छा, ओम शांति। लास्ट सेंटेंस में बाबा ने सारी वाणी का सॉल्यूशन बता दिया। पहले तो सब बताया क्यों बुद्धि खिंचती है, क्या कारण, कोई कर्ज है, कर्जदार चक्कर काट रहा है, वही आपकी बुद्धि को खींच रहा है। लास्ट सेंटेंस में बाबा ने कह दिया, योग में और सेवा में जितना समय स्वयं को बिजी रखोगे ऑटोमेटिकली कर्जदार को आने की हिम्मत व फुर्सत नहीं मिलेगी। इसलिए निरंतर बिजी रखो और अपनी उन्नति के नए नए प्लान बनाओ। फिर आप देखो कैसे प्यारे बाबा सारे कर्ज खत्म और निशानी एकदम बुद्धि बाबा में एकाग्र हो जाएगी।
और अब यह एक बहुत अच्छी वीडियो भी ज़रूर देखें।